Hello everyone and welcome back to the another episode. Guys, आप लोगों ने Nupur Sharma के बारे में तो सुना ही होगा। I hope अब तक सब लोग Nupur Sharma को जान चुके हैं बहुत अच्छे तरीके से। Nupur Sharma को परिचय की मोहताज नहीं है। काफ़ी सारे लोगों ने वैसे तो Nupur Sharma को सपोर्ट किया, मैं भी Nupur Sharma को सपोर्ट करता हूँ। लेकिन हाल ही में आप लोगों ने एक अभी न्यूज़ सुनी होगी, उदयपुर में कन्हैया लाल के मर्डर की हुई थी, जो कि 28 जून को हुआ था। किस तरीके से दो मुसलमान लड़कों ने, मुस्लिम लड़कों ने, जो अपने आप को पता नहीं क्या बोलते हैं, अल्लाह का नेक बंदा और हमको जन्नत मिलेगी, ये मिलेगी और हमारे पैगंबर को ये बोल दिया, उन्होंने जाके दुकान में बहुत बुरी तरह से कन्हैया लाल को मार दिया। उसके बाद में, उसके बाद में नहीं, एक्चुअली उससे पहले एक, एक केमिस्ट हैं अमरावती में, केमिस्ट, उनकी भी हत्या कर दी गई। उमेश कोहले नाम है उनका, उनकी उनकी हत्या करी गई 21 जून को। और उनकी हत्या का पूरा प्लान बनाने वाला एक बंदा था जो कि 17 साल से उनका एक दोस्त था, जो कि एक एमबीबीएस डॉक्टर था, डॉक्टर है था क्या वो बंदा, मतलब इतने सालों की उसने दोस्ती कुछ नहीं समझी उस बंदे ने, और धोखा दे दिया और उसको जान से मरवा दिया। सेम तरीके से वही गला काट कर मार दिया गया। तो मतलब सिर्फ Nupur Sharma ने क्या गलत बयान दिया? आज की डेट में 15 जज Nupur Sharma को सपोर्ट करने के लिए खड़े हैं। वो सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया है उसके जज भी आज मायूस हैं कि हमने ऐसा ऑर्डर क्यों दे दिया कि उसको पूरी दुनिया से माफी मांगनी पड़ेगी सभी लोगों से, जबकि गलत है। ऐसा Nupur Sharma ने कुछ गलत नहीं कहा है। उनके खुद के लोग जब ये बात बोलते हैं तो उनको सच लगती है। सिर्फ गलत ये है कि वो Nupur Sharma क्योंकि वो एक हिंदू है, उसने बोल दिया तो इसलिए वो गलत है, जबकि गलत उसमें कुछ भी नहीं है। Nupur Sharma ने वही बातें बोली जो जो सामने से लिखी गई हैं। उन्होंने कोई अपने मन से मनगढ़ंत बना बना के नहीं बोली है कोई भी बातें, बातें सारी वही बोली है जो सच है। तो उन्होंने वो बात बोल दी। अब उसके समर्थन में, उनके समर्थन में भारत से बहुत सारे लोग उनके सपोर्ट में खड़े हुए हैं। करीबन करीब छप्पन कंट्रीज ऐसी रही हैं जो कि सारी मुस्लिम कंट्रीज हैं मोस्टली। उनमें से Nupur Sharma के खिलाफ बहुत सारे लोगों ने वारंट निकाला, धमकियां दी, उनको बुरी तरह से मारने की, गैंग रेप करने की धमकियां दी। वो उन लोगों के लिए ठीक था, लेकिन उसने अगर ऐसा बोल दिया जो कि लिखी हुई बात है वो गलत हो गया। तो कहाँ तक ये लोग सही है, किस क्या डायरेक्शन में जा रहे हैं ये लोग यार, किस लेवल तक गिर चुके हैं, आप ये समझ रहे हो? एक एक इंसान किसी के सत्रह अठारह साल से दोस्त है, वो दोस्ती में धोखा देके उस इंसान को मार देता है। दो लोग ऐसे ही एक टेलर मास्टर की दुकान में घुस जाते, गला काट कर मार देते। दरिंदगी इस लेवल तक इन लोगों के अंदर आ चुकी है जो शायद अब बर्दाश्त करने के लायक नहीं है। मैं Nupur Sharma को सपोर्ट करता हूं और तहे दिल से सपोर्ट करता हूं।
जो उन्होंने बोला बिल्कुल सही बोला, डंके की चोट पर बोलता हूं, बिल्कुल एक एक बात सच है उनकी, सही है उनकी। मैं दिल से Nupur Sharma को सपोर्ट करता हूं। हर एक हिंदू की जिंदगी, उनकी जीवन जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है सभी की लाइफ। इस तरीके से कोई किसी को नहीं मार सकता। हालांकि आ, उनके कातिलों को पकड़ लिया गया है, लेकिन लेकिन ये दहशत इनके अंदर में है कहाँ से, इतना दरिंदगी है कहाँ से, दहशत करो दरिंदगी कहाँ से आती है इन लोगों में यार, कि बस इनके बारे में किसी ने बोल दिया तो मार दो। इसका मतलब तो सभी जो लोग हमारे भगवान के बारे में, भगवानों के बारे में, शिवजी के बारे में जो लोग गलत बोल रहे तो उनके साथ भी सेम ही होना चाहिए। फिल्मों के अंदर हमारे भगवान का मजाक उड़ाया जाता है, क्या सब लोग यही करें फिर? यही तरीका अपना है क्या? यही एक तरीका रह गया है बस खाली कि लड़ो आपस में धर्म के नाम पर। हद होती है यार। कानून प्रशासन कुछ है कि नहीं है? वो करेंगे ना सॉर्ट आउट यार, अगर किसी ने कुछ गलत भी बोला। लेकिन अगर किसी ने गलत बोला ही नहीं है, जो तुम्हारे kuran में साक्षात लिखी हुई बात है, अगर उन्होंने बोल दी तो उसमें गलत क्या कह दिया? आपके खुद के लोग जब उसको गलत बोल देते हैं, और गलत नहीं मतलब सही बोलते हैं, तो आप लोगों को बुरा नहीं लगता। आज मैं बोलूंगा, मैं भी शायद आप बहुत सारे लोगों को बुरा लग जाऊंगा, लेकिन जब मैंने राबिया अंसारी के लिए वीडियो निकाला था, उसके सपोर्ट में वीडियो निकाला था, हाँ काफी सारा मैंने बहुत सारे पुलिस, दिल्ली पुलिस को पकड़ा, उनको रोस्ट किया और बहुत सारे लोगों को मैंने पकड़ के आड़े हाथ लिया, बहुत सपोर्ट किया। उस टाइम लोगों को मैं अच्छा लगा। लेकिन आज अगर मैं Nupur Sharma को सपोर्ट कर रहा हूं तो जाहिर सी बात है दूसरे कौम वाले लोगों को शायद ये बात बुरी लग जाए मेरी कि तुम कैसे सपोर्ट कर सकते हो। देखो, जो चीज सही है मैं हमेशा सही का सपोर्ट करता हूँ। मेरी नजर में ये धर्म और ये सब सबका धर्म है, सबका धर्म अपने ऊपर है। आपका धर्म बड़ा, हमारा धर्म भी बड़ा, बाकी जिसका जो धर्म है सब धर्म बड़े, कोई भी धर्म आपस में लड़ना नहीं सिखाता है। तो सब धर्मों की रिस्पेक्ट करो, लेकिन जिस धर्म के बारे में जो चीज आप ही लोगों के द्वारा, अगर आप ही के लोगों के द्वारा लिखी गई बात है तो उसमें झूठ क्या है? बाइबल के अंदर अगर कोई बात लिखी गई है और अगर मैं उसे बोल के लोगों को बता रहा हूं तो मैं गलत थोड़ी ना हो जाऊंगा। या गुरु ग्रंथ साहिब की अगर कोई बात अगर मैं लोगों को बता रहा हूं जो कि उसमें लिखी गई है, या गीता में कोई बात लिखी गई है, kuran में लिखी गई है, मैं लोगों को बता रहा हूं तो वो गलत कैसे हो सकती है? बिल्कुल नहीं हो सकती। आप लोगों के अंदर एक से ज्यादा शादियां करना, अपनी कजन्स लोगों के शादियां करना, वो सब एक तरीके से ठीक दिखाया गया है, सही, कुछ भी गलत नहीं है। लेकिन हमारे धर्म में वो चीज नहीं है ना, वो चीज गलत है। हमारे मंदिर में जो लोग अगर सुबह अंडा भी खा ले तो वो जा नहीं सकता है, मंदिर जाना उसके लिए पाप है। अगर सुबह उसने अंडा खा लिया तो वो भी पाप माना जाता है। एक बात बता रहा हूं जनरली, चिकन तो बहुत दूर की बात है। लेकिन मैं मैं हाजी अली जब गया था, मुझे कोई, मैं गया दर्शन के लिए गया, वहां बैठा, लेकिन मैंने देखा कि वहीं दरवाजे के बाहर ही बीफ बीफ है, ब, ब, पड्डा है, बकरा, मांस वगैरह वो सब बिक रहा था। तो आप लोगों में होता होगा ये, मैंने तो उस चीज का ऑब्जेक्शन नहीं किया कि अरे यही मस्जिद है और यही तुम लोग ये पड्डा मांस बेच रहे हो, कबाब बेच रहे हो, सब कुछ बेच रहे हो।
इस तरीके से तो मुझे वो वियर्ड एक तरीके से, मैंने तो ये चीजें नहीं देखी ना कभी भी यार, मैंने तो नहीं देखी। तो किसी भी धर्म की कोई भी चीज जो उसको सिखाई गई है वो गलत नहीं होती। आप लोगों के लिए वो चीज ठीक है, ठीक है, आप लोग अब मस्जिद में बैठकर अगर चिकन मीट खा सकते हैं तो खा सकते हैं। हमारे यहाँ, हमारे तो मंदिर के आजू बाजू दूर दूर तक भी आप लोगों को अंडे मीट की रेहड़ी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि उस चीज को बहुत पवित्र माना जाता है, बलि दी जाती है। अभी ऐसे तो भैरव बाबा के यहाँ दारू भी चढ़ती है, मांस भी चढ़ता है, मीट भी चढ़ता है, भैरव बाबा का भी मंदिर है। लेकिन वो भैरव बाबा कौन से बाबा थे आप लोगों को भी पता ही होगा, भैरव बाबा किनको कहा जाता है। तो हर धर्म की अपनी अपनी अलग अलग कहानियां हैं। काली माता के मंदिर जाते हैं तो उनके यहाँ कैलकाटा में अगर देखो तो बलि दी जाती है। तो किसी का भी धर्म कुछ भी गलत नहीं है, सब, सब धर्मों की इज्जत करो, सबकी रिस्पेक्ट करो। बस यही है कि आप बुरा ना मानो अगर कोई चीज आपके kuran में लिखी गई है, बाइबल में, हमारे गीता में, रामायण में अगर कोई चीज लिखी गई, हम थोड़ी ना उसको बुरा मान के बैठ जाएंगे यार तूने बोल दी, किसी हिंदू बोल देता तो हमें बुरी नहीं लगती, किसी मुसलमान ने बोल दिया तो हमें बुरी लगेगी। जाहिर सी बात है, अगर हमारे शिवलिंग पे कोई अगर इंसान आके बोलेगा नहीं नहीं दूध चढ़ाना गलत है, ये दूध से आप इसका पेट भर दो उसका पेट भर दो, ये गलत है, तो वो चीज तो गलत है। शिवलिंग में लोगों की अपनी आस्था है, भगवान की पूजा में जो भी है अपनी आस्था रहती है। अगर आप लोगों को बोलो कि मूर्ति पूजा है, मूर्ति पूजा व्यर्थ है, भाई वो मूर्ति पूजा सिर्फ मूर्ति नहीं मानते, उसको स्थापित किया जाता है, उसको बहुत पवित्र माना जाता है, उसको पवित्र किया जाता है। ऐसा नहीं कि वहां से उठाया और मंदिर में लाके रख दिया और हो गया जी, नहीं जी, उसके लिए बहुत बहुत पूजा अर्चना लगती है, बहुत हवन हवन होता है, तब जाके उसको पवित्र किया जाता है, दूध से नहलाया जाता है, पवित्र करके उसको एक मान सम्मान दिया जाता है, तब जाके उसको रखा जाता है। वो एक शक्ल है, वो एक मूर्ति है, मतलब एक शक्ल है। हम किसी को ध्यान में रखकर किसी की पूजा कर रहे हैं, अगर पूजा भी कर रहे हैं, अगर हमारे सामने कोई है ही नहीं, हम किसका ध्यान करें, किसकी पूजा करें। आज शिव जी को हम याद करते तो हमारे सामने एक मूर्ति तैयार हो जाती है, हम बजरंग बली को याद करते तो एक मूर्त हमारे सामने, श्री राम की एक मूर्त हमारे सामने तैयार हो जाती है। खाली ये नाम नहीं है लिखे हुए, क्योंकि इनकी शक्लें हैं, सूरत है, क्योंकि ये सच में थे, ये लोग थे। शेरों वाली माता है या नारायण है, भगवान विष्णु है, ब्रह्मा जी है, ये साक्षात्कार थे, इसलिए हम लोगों के सामने उनके चेहरे, कोई भी है, कोई भी भगवान का आप नाम लो, हमारे सामने एक सेकंड में एक विजन आ जाता है कि हाँ हमारा ये भगवान है। और खाली ऐसे नाम लिख देने से कि श्री राम शिव जी, हमारे दिमाग में क्या आएगा विचार? नहीं आएगा जब तक उनकी एक मूर्त हमारे सामने नहीं होगी, उनकी हिस्ट्री हम लोगों को नहीं पता होगी। हिंदू सनातन धर्म जो है वो दुनिया का सबसे पुराना धर्म है और आज की डेट में सबसे ज्यादा लोग, सबसे ज्यादा लोग ये सनातन धर्म को फॉलो कर रहे हैं। आप इस्कॉन टेम्पल देख लो, भरा पड़ा है फॉरेनर से यार। आज महादेव के दर्शन करने के लिए पता नहीं कहां कहां से लोग आते हैं, दुनिया भर के दूर दूर से, विदेशों से भी लोग आते हैं दुनिया भर के दर्शन करने के लिए। हमारे मंदिरों को इतनी इतनी इंपॉर्टेंस दी जाती है क्योंकि वो लोग पढ़ रहे हैं, श्री कृष्ण के बारे में पढ़ रहे हैं, श्री राम के बारे में पढ़ रहे हैं, शिव जी के बारे में पढ़ रहे हैं। वो लोगों तक को यकीन आ गया है कि मतलब हाँ ये धर्म सबसे पुराना है और इनके ये भगवानों का वाकई में इतिहास रहा है, इस तरीके की हमारी भगवानों की हिस्ट्री है, इसीलिए लोग इतना उनको मानते हैं, मान सम्मान देते हैं। और उनका आप अपमान करो तो यार ये थोड़ी चलेगा। तो उन्होंने अगर डिबेट हो रही है, डिबेट के अंदर अगर उन्होंने कुछ बात सच बोल दी तो तुम्हारे उनमें चुरने क्यों लगे? सही तो बोला, गलत क्या बोला? मैं दिल से सपोर्ट करता हूं और बस की है, अगर जान है, if you have balls तो आओ, सेम चीज मेरे साथ भी करके दिखाओ, कोई बात नहीं। तुमने धोखा दे दिया, वो बेचारा टेलर मास्टर तो कमजोर था, वो बेचारा तो रह गया, कोई बात नहीं, आओ इधर आओ, मेरे से मिलो, मैं बताता हूं तुम लोगों को कैसे गला काटा जाता। साले इतने से ना आधे आधे इंच के टुकड़े करके भेजूंगा, अगर एक बाप की पैदाइश है तो मेरे पास आ जाना, बताऊंगा मैं तुम लोगों को। I support Nupur Sharma, दिल से सपोर्ट करता हूं और तहे दिल से सपोर्ट करता हूं और करता रहूंगा आखिरी सांस तक। कुछ गलत नहीं बोला उन्होंने। आप लोगों से भी मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, प्लीज सपोर्ट Nupur Sharma. सभी धर्मों का सम्मान करो, कोई धर्म बुरा नहीं है यार, कोई धर्म आपस में लड़ना नहीं सिखाता है। ये सब लोग दोगले हैं, इनके डबल माइंडेड है, ये लोग सिर्फ लड़वाने के लिए पता नहीं क्या स्ट्रेटेजीज इनकी चलती हैं, जबकि यह सच है नहीं, ये सच नहीं है। तो अपना सच ढूंढो, अपना सच पहचानो, थोड़ी रिसर्च करो, पढ़ो सब धर्मों के बारे में, तो शायद आप लोगों को भी ज़्यादा नॉलेज होगी। और जितने भी लोग ये वीडियोस देख रहे हैं, प्लीज़ इस वीडियो को सपोर्ट करना, मतलब Nupur Sharma को सपोर्ट करने जैसा है। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को स्प्रेड करें, अपने भगवान में विश्वास है और ज़्यादा विश्वास पक्का करें। आप लोग देख ही रहे होंगे रिसेंटली अभी कुछ आठ दस सालों में आप लोगों ने देखा होगा कि लोग ज़्यादा रिसर्च कर रहे हैं, ज़्यादा पढ़ रहे हैं, भगवान में लोगों की ज़्यादा आस्था जाग गई है। आज से दस पंद्रह साल पहले अगर आप देखो तो शायद ये सब नहीं था, बहुत कम था। अब लोग ज़्यादा मानने लगे हैं, ज़्यादा हमारे दर्शन मंदिरों में बढ़ गए हैं, है ना। केदारनाथ देख लो, चाहे अमरनाथ हो या वैष्णो देवी, कोई भी हो, सब ज़्यादा से ज़्यादा लोग दर्शन करते हैं। भगवान में आस्था लोगों की ज़्यादा बढ़ रही है, शायद लोग ज़्यादा पढ़ रहे हैं उनके बारे में, ज़्यादा ज्ञान हो रहा है लोगों के बारे में, क्योंकि लोग अपने से पढ़ रहे हैं। स्कूलों में तो कभी पढ़ाया जाता नहीं है, स्कूलों में तो सिर्फ रट्टाफिकेशन सिखाई जाती थी हमारे धर्मों के बारे में, कभी किसी ने कुछ अच्छा पढ़ाया नहीं, कभी कुछ दिखाया नहीं। हर फ्राइडे को हमारे स्कूल में लंच के बाद जितने भी मुस्लिम बच्चे थे उन्हें नमाज पढ़ने के लिए भेज दिया जाता था। लेकिन मंगलवार को अगर मैं बोलूं कि मेरे घर में पूजा थी और मैं एक घंटा लेट आया हूं तो मुझे छुट्टी नहीं मिलती थी, जबकि वो स्कूल पूरा हिंदू स्कूल था, मतलब बच्चे सारे, टीचर सारे, वो हिंदू स्कूल था, आदर्श विद्या निकेतन। लेकिन फ्राइडे के फ्राइडे जितने भी मुस्लिम बच्चे थे सारे के सारे नमाज पढ़ने जाते थे, सबको छोड़ दिया जाता था, जाओ नमाज पढ़ो। हमारे कीर्तन अगर हो गया, हम बोल रहे जी हमारे यहाँ कीर्तन है, हम हर मंगल, जैसे उनका तो हर फ्राइडे था, हम बोले कि हर ट्यूसडे को हमें छुट्टी चाहिए, हाफ डे चाहिए, क्योंकि हमारे घर में पाठ होता है, नहीं मिलेगी। भाई इतना भेदभाव क्यों किया जाता था, मुझे समझ ही नहीं आया यार, क्या दिमाग में भर रखा था, क्योंकि शायद हम लोगों ने, हम लोग एक साथ इकट्ठे नहीं होते थे या तो, है ना। हाँ, सुबह सुबह प्रेयर के टाइम पे ए मालिक तेरे बंदे हम ऐसे हो हमारे करम, वो ज-, वो जरूर होता था, लेकिन उसमें क्या भगवान की पूजा, एक किसी एक भगवान को साक्षी मानकर पूजा नहीं करा जाता था, वो सभी धर्मों को साक्षी मानकर एक हम पूजा करते थे, ए मालिक तेरे बंदे हम ऐसे हो हमारे करम, इस तरीके से कि सबका मालिक एक है, इस तरीके से हम एक प्रार्थना करते थे, जो कि बहुत अच्छी बात है, मैं उसको गलत नहीं कह रहा हूं, बहुत अच्छी बात है ये।
लेकिन जो मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि अगर मेरे घर में इस तरीके से अगर हर मंगलवार को मैं बोलूँ या हर सोमवार को बोलूँ कि घर में पूजा होती है तो मैं दो तीन घंटे या हाफ डे तक नहीं आऊँगा, तो हमें छुट्टी ऐसा सच नहीं दी जाती थी कभी भी। हाँ, तीज त्योहार पे छुट्टी हो जाना एक अलग बात है, वो तो ईद पे भी छुट्टी होती थी स्कूल की, क्रिसमस पे भी होती थी, दिवाली होली पे भी होती थी, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है यार। मुहर्रम पे भी होती थी, सारे ये फेस्टिवल तो मनाए जाते हैं, सबको छुट्टी मिलती ही मिलती थी, हमारे साथ साथ उनको भी मिलती थी, उनके साथ साथ हमें भी मिलती थी। ऐसा नहीं है कि उनके त्योहार पे छुट्टी नहीं होती थी, हमारे त्योहार पे होती थी बस खाली। तो ये सब भेदभाव पता नहीं कब जाके खत्म होगा यार, कब नहीं होगा। मेरा तो यही मानना है कि भाई सारे धर्मों के बारे में पढ़ो ताकि आपको नॉलेज हो। मैंने भी kuran में पढ़ा, ये सारी जो Nupur Sharma ने बातें बोली थी पैगंबर मोहम्मद के बारे में, वो बिल्कुल सच बोली थी, कोई झूठ बात नहीं बोली, बिल्कुल सच बोली है। मानो या ना मानो आप लोगों की मर्जी है, लेकिन जितने भी मेरे भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ Nupur Sharma को सपोर्ट करिए, उन्हें हमारे सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उनको बहुत धमकी भरे मैसेजेस, कॉल्स, पता नहीं उनकी ज़िंदगी कितनी मुश्किलों से इस टाइम पे बीत रही है, उसे पूरे देश का सपोर्ट मिलेगा तो उनको बहुत अच्छा लगेगा और हम भी शायद एक हो पाएंगे इसी बहाने। तो please support Nupur Sharma. Thank you so much guys, love you all. जय श्री राम, जय हिंद, जय भद्रकाली, Har Har Mahadev, Har Har Mahadev. Please support Nupur Sharma.